नमस्कार दोस्तों, जब भी भिंडी की सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली किस्मों की बात आती है तो हर किसान की ज़ुबान पर एक ही नाम आता है, वह सबसे पहले राधिका भिंडी की ही बात करते हैं। तो किस वजह से राधिका भिंडी इतनी फेमस है, इसकी क्या खासियत है जो राधिका भिंडी को नंबर वन बनाती है, और एक एकड़ बुआई करने के लिए कितने बीज की आवश्यकता होती है, इसकी बुआई कब कर सकते हो, यानी किस महीने में राधिका भिंडी की बुआई कर सकते हो, इनमें लगने वाले रोग और कीटों के बारे में, इसकी मिट्टी की तैयारी किस तरीक़ा से करें और कौन सी मिट्टी इसकी खेती के लिए सबसे अच्छी होती है। तो इस वीडियो में ए टू जेड जानकारी दी गई है, तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना दोस्तों। वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो राधिका भिंडी एडवांटा कंपनी बनाती है, जहाँ जहाँ भिंडी की खेती होती है वहाँ पर राधिका भिंडी की बुआई कर सकते हैं। राधिका भिंडी लगभग सभी प्रकार की मिट्टियों में आसानी से हो जाती है, चाहे लाल मिट्टी हो, चाहे बालुई मिट्टी हो, चाहे काली मिट्टी हो या काली दोमट मिट्टी हो, पीली मिट्टी हो, हर प्रकार की मिट्टी में आसानी से इसकी खेती की जा सकती है। अब इसके खेत की तैयारी की बात करें दोस्तों, दो बार कल्टीवेटर से गहरी जुताई करें और उसके बाद पाँच टाली लगभग गोबर की सड़ी खाद डालें और उसके बाद पचास के जी फास्फोरस, तीस के जी नाइट्रोजन और तीस के जी पोटाश डालकर खेत को अच्छी तरीके से जुताई करें। उसके बाद रोटावेटर से पाटा लगा दें। इसके बाद बात कर लेते हैं किस समय में इसकी बुआई कर सकें, यानी किस सीज़न में इसकी खेती कर सकते हैं। तो बरसात के लिए अगर आप इसकी खेती करना चाहते हैं तो जून जुलाई में इसकी बुआई कर सकते हैं। अगर गर्मियों के लिए इसकी खेती करना चाहते हैं तो फरवरी मार्च महीने में इसकी बुआई कर सकते हैं। वैसे तो इसकी खेती लगभग हर महीने में कर सकते हैं, लेकिन जो सही उत्पादन जो मिलता है वह बारिश के मौसम में अच्छा मिलता है। और इसके कलर की बात कर लें दोस्तों तो यह गहरा हरा होता है और देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है और इसका फल मुलायम होता है और खाने में इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। इस वजह से इसका डिमांड बहुत ही अधिक रहता है। इसके फल की लंबाई की बात करें तो 10 से 12 सेंटीमीटर इसका फल लंबा होता है और चौड़ाई की बात करें तो डेढ़ से दो सेंटीमीटर चौड़ा होता है। और बीज दर की बात करें तो एक एकड़ खेती के लिए एक से डेढ़ के जी बीज लग जाते हैं। यह डिपेंड करता है पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखते हैं आप, बेड से बेड की दूरी कितनी रखते हैं। अगर आप राधिका भिंडी की बुआई कर रहे हैं तो बेड से बेड की दूरी तीन फीट रखें और बीज से बीज की दूरी एक से डेढ़ फीट रखें। इस तरीके से अगर आप राधिका भिंडी की बुआई करते हैं तो जो उत्पादन मिलेगा वो बहुत ही अच्छा मिलेगा। इसके अच्छे जर्मिनेशन के लिए बीज को उपचारित करें। हालांकि यह हाइब्रिड बीज होता है या उपचारित ही होता है, लेकिन फिर भी आप इसका उपचारित कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। इसके उपचार के लिए आप कार्बेंडाजिम प्लस मैंकोजिब वाला कॉम्बिनेशन जो फंगिसाइड आता है, आप उससे बीज को उपचारित कर सकते हैं। इसकी पहली तुड़ाई की बात करें तो बुआई के 45 से 50 दिनों में इसकी फर्स्ट हार्वेस्टिंग हो जाती है, यानी पहली तुड़ाई हो जाती है। वहीं रोग प्रतिरोध क्षमता की बात करें तो राधिका भिंडी में पीला मोज़ेक और लीफ कर्ल रोग के मध्यम सहनशीलता वाली किस्म है। ऐसा नहीं है दोस्तों यह रोग राधिका भिंडी में नहीं आते हैं, आ सकते हैं, लेकिन अन्य वैरायटियों की अपेक्षा इसमें बहुत ही कम आते हैं।
इसकी हार्वेस्टिंग हर एक दिन के बाद की जाती है, नहीं तो इसके फल मुलायम नहीं रहते हैं, जिससे मार्केट में इसका डिमांड कम हो जाता है। तो आप इसकी हार्वेस्टिंग हर एक दिन के अंतराल पे करना चाहिए। तो इसकी सिंचाई की बात करें दोस्तों, अगर आप इसकी खेती गर्मी के मौसम में कर रहे हैं तो चार से पाँच दिनों में इसकी सिंचाई करनी चाहिए। और आप बारिश के मौसम में इसकी खेती कर रहे हैं तो अगर वर्षा हो रही है तो इसकी सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। अगर वर्षा नहीं हो रही है तो आप सात से आठ दिनों में इसकी सिंचाई कर सकते हैं। जब आपको लगे खेत में नमी नहीं है तो आप इसकी सिंचाई कर सकते हैं। वहीं पर हम बात कर लेते हैं राधिका भिंडी के समय सर्कल की। तो यह पाँच से छः महीने तक काफ़ी आसानी से चलती रहती है और अच्छे से देख रेख करते रहेंगे तो राधिका भिंडी आठ से दस महीने तक चलती रहती है। लेकिन आप कम से कम पाँच छः से छः महीने तक इसकी तुड़ाई निश्चित रूप से कर सकते हैं। यह डिपेंड करता है आपके देख रेख पर, और अगर आप समय समय पर फर्टिलाइज़र देते रहेंगे और रोग न लगने देंगे तो यह उत्पादन बहुत ही अच्छा देती है। अब बात करते हैं इसमें लगने वाले रोग और कीटों की। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा रोग का अटैक होता है वह वाइट फ्लाई, थ्रिप्स और माहू, इन कीटों का काफ़ी ज़्यादा अटैक होता है। इसके उपचार के लिए दोस्तों आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट और इसके साथ एसीटाप्रिड को मिलाकर स्प्रे करेंगे तो यह रोग आसानी से समाप्त हो जाएगा। लेकिन इसका स्प्रे हर आठ से दस दिनों में करते रहना पड़ेगा। जब आपको लगे कि इसमें वाइट फ्लाई का अटैक है या मच्छर का अटैक है तो आप इसका स्प्रे फिर से कर सकते हैं। और बरसात के मौसम में इल्लियों का भी अटैक होता है, इससे फल ख़राब हो जाते हैं और मार्केट में बिक नहीं पाते हैं। जो उत्पादन होता है वह बहुत ही कम होता है। इससे किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ जाता है। दोस्तों, इसके उपचार के लिए आप अच्छे से केमिकल का स्प्रे करेंगे, जैसे कि delegate का स्प्रे करेंगे या इमामेक्टिन बेंजोइट का स्प्रे कर सकते हैं या korajan का स्प्रे कर सकते हैं। इन तीनों में से किसी एक का भी चुनाव करके अगर स्प्रे करेंगे तो इल्लियों की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। इसकी डोज की बात करें दोस्तों तो इमामेक्टिन बेंजोइट को आठ ग्राम पंद्रह लीटर पानी मिलाकर स्प्रे करेंगे तो आसानी से इल्लियों से छुटकारा मिल सकता है। delegate की डोज की बात करें दोस्तों तो बीस एम एल या पंद्रह एम एल का स्प्रे करेंगे तो भी आसानी से कंट्रोल कर लेता है। और इसमें फंगस का भी अटैक थोड़ा बहुत देखने को मिलता है। इसके लिए आप यम स्टार का स्प्रे करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। यह सड़न गलन की समस्या को दूर कर देता है और आपके पौधे को सुरक्षित रखता है और पौधे को एकदम हरा भरा बनाए रखता है। यह बहुत ही अच्छा फंगीसाइड है दोस्तों। इसकी कीमत की बात करें तो सौ रुपये के आसपास मिल जाता है और इसकी डोज की बात करें तो एक एम एल प्रति लीटर पानी मिला कर स्प्रे करेंगे तो यह फंगस की समस्या को आसानी से दूर कर लेता है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं इसकी कीमत की, यानी राधिका भिंडी कितने रुपए किलो आपको मिलेगी। वह छः हज़ार से साढ़े छः हज़ार के आसपास में यह लगभग आपको मिल जाएगी। यह निर्भर करता है आपके राज्यों के ऊपर, यानी हर राज्य में इसका रेट जो होता है वो थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। अब बात कर लेते हैं इसकी हाइट की। तो दोस्तों, यह मध्यम हाइट वाली किस्म है, यह ज़्यादा लंबी नहीं होती है और इसके एक पौधे से लगभग चार से पाँच ब्रांच निकलती है। इस वजह से इसकी जो उत्पादन होता है वह बहुत बढ़ जाता है। इसकी हाइट मध्यम होती है, उत्पादन जो होता है वो बहुत अधिक होता है और लंबे समय तक इसका लाइफ सर्कल होता है। इसका डिमांड भी मार्केट में अच्छा रहता है और फल की साइज़ बड़ा होने के बावजूद भी इसका फल मुलायम होता है। कहीं ना कहीं यही वजह है जो किसानों की पहली पसंद बनी हुई राधिका भिंडी। ये थी राधिका भिंडी की संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, हमें उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी खेती संबंधित अगली वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो धन्यवाद।